कहा जाता है इंसान को आगे बढ़ते हुए सिर्फ उसके माँ बाप देख सकते हैं। बेटे की तरक्की के वजह से पिता को भी मान मिलता है तो उस पिता को हद से ज़्यादा खुशी होती है। पिता खुद खूबसूरत अतीत भुला के बेटे के खुशी में शामिल हो जाता है। पर घर में एक जैसी परिस्थिति नहीं होती। जो लोग इस सुखमय बात का आनंद लेते हैं, वो वाकई में नसीबवान कहलाते हैं। हमारे फिल्म जगत में एक बाप बेटे की जोड़ी रही है, जिन्होंने अपने समय में कामयाबी के झंडे गाड़ दिए थे। मुखपट फिल्मों के बाद वाला समय पिता के नाम था तो 80 का दशक बेटे ने मशहूर कर दिया था। स्वागत है आपका अपने channel biography and real life story में। आज मैं अनामिका सुनाने वाली हूँ अभिनेता jayant की कहानी। आपने jayant की कोई फिल्म देखी है तो इस वीडियो को अभी लाइक कर दीजिए।
ओए ओए शादी हो गया है?
शेरा तो आ गया।
<laughs> ये ये मोहल्ले का दामाद है। हाँ। खुदा का कसम बिल्कुल चाँद का टुकड़ा है।
Zakaria Khan उर्फ jayant का जन्म 15 अक्टूबर 1915 को ब्रिटिश कालीन भारत के पेशावर में हुआ। अफगानी Pashtun परिवार से ताल्लुक रखने वाले jayant के पिताजी ने चार शादियां की थी। वो काफ़ी खूबसूरत और घूमने फिरने के शौकीन थे। jayant अपने तीन भाई बहनों में सबसे छोटे थे। उस दौर में पढ़ाई लिखाई को ज़्यादा महत्व नहीं दिया जाता था, इसीलिए jayant सिर्फ चौथी तक स्कूल जा पाए, क्योंकि उनके पिताजी का मानना था कि स्कूल जाकर समय बर्बाद करने से बेहतर है काम करके तजुर्बा हासिल करो। वो तजुर्बे को पढ़ाई से बढ़कर मानते थे। उनके परिवार में खुशियां तब आईं जब jayant के पिताजी की दोस्ती राजस्थान के अलवर प्रांत के राजा सवाई जय सिंह से हुई। राजा ने उन्हें अपने प्रांत में खेल प्रशिक्षक के तौर पर काम दे दिया। jayant के पिताजी टेनिस, स्क्वैश और क्रिकेट के अच्छे जानकार थे, इसीलिए खुद राजा ने उनसे प्रशिक्षण लिया। इस वजह से jayant के पिताजी और राजा में अच्छी दोस्ती बैठ गई। इस दोस्ती का सीधा फायदा jayant और उनके बड़े भाई जहांगीर को हुआ। jayant दिखने में अपने पिताजी जैसे ऊंचे और दमदार थे, इसीलिए राजा ने अपने घुड़सवार सेना में jayant को दूसरे लेफ्टिनेंट के रूप में चुना और बड़े भाई को सब इंस्पेक्टर की पोस्ट दे दी। पर कुछ साल गुजर जाने के बाद jayant और उनके भाई को इस काम में कोई रोमांच दिखा नहीं। मौका मिलते ही पहली ट्रेन से वो मुंबई आ गए। दरअसल उन्होंने सोच लिया था कि फिल्मों के अलावा और कहीं उन्हें काम मिलेगा नहीं, क्योंकि वो दोनों ही ज़्यादा पढ़े लिखे नहीं थे।
मुंबई पहुँचने के बाद उन्होंने स्टूडियोज के चक्कर लगाए, पर उनकी दाल गली नहीं। वो जमाना बोलती फ़िल्मों का था। मुखपट फ़िल्में बनने बंद हो चुके थे। हुआ यूँ कि उस दौर के सुपरस्टार पारसी और एंग्लो इंडियन एक्टर्स को हिंदी बोलने में कठिनाइयाँ आती थी। इस वजह से साफ़ रूप से हिंदी बोलने वाले लोगों की डिमांड बढ़ गई। सौभाग्य से jayant साहब की बोली हिंदुस्तानी थी। jayant और उनके बड़े भाई का फ़िल्मों में प्रवेश पूर्णतः योगायोग से था। दरअसल प्रकाश पिक्चर के चौकीदार Pathan था, इसीलिए दूसरे Pathan को मदद करने के लिए चौकीदार ने प्रकाश पिक्चर स्टूडियोज के मालिक विजय भट्ट साहब से सिफारिश की। एक गरीब इंसान का मन ना टूटे, इसीलिए विजय साहब ने चौकीदार की बात मान ली और jayant को अपने ऑफ़िस बुला लिया। जब विजय साहब को पता चला कि jayant हॉर्स राइडिंग और फाइटिंग जैसे काम आराम से कर सकते हैं, वैसे ही उन्हें मासिक वेतन पर काम दे दिया और साथ ही उनके बड़े भाई को अपना असिस्टेंट बना लिया। उस समय jayant को तीस रुपए प्रति महीने मिलता था। इसके बदले में स्टूडियो के अंतर्गत बन रही सभी फ़िल्मों में उन्हें अभिनय करना पड़ता था। छोटे बड़े एक्स्ट्रा किरदार मिलने के बाद jayant ने पहली फ़िल्म 1935 में की। उस एक्शन फ़िल्म का नाम था बॉम्बे मेल, जिसे बॉम्बे की सेठानी इस नाम से भी रिलीज़ किया गया था। पर यहाँ खास बात ये रही कि विजय भट्ट साहब ने उन्हें jayant इस नाम से प्रमोट किया और आने वाली सभी फ़िल्मों में उन्हें jayant इस नाम से क्रेडिट मिलने लगा। उस दौर में अक्सर Muslim कलाकार का हिंदू नाम रखा जाता था, जैसे दिलीप कुमार, अजीत। jayant ने अपने कड़ी मेहनत से कामयाबी की उड़ान भरी। पहले वो एक्स्ट्रा किरदार करते थे, फिर उन्हें साइड रोल मिले, फिर सहायक, फिर कुछ फ़िल्मों में jayant साहब लीड रोल में भी चमके। एक कलाकार का सपना होता है कि वो अपने जीवन में हर प्रकार के किरदार निभाए। सौभाग्य से jayant साहब ने अपने फिल्मी जीवन में Comedian और खलनायक के किरदार भी बड़े बखूबी से निभाए। jayant साहब के बेटे amjad khan बताते हैं, उन दिनों विशेष छवि जैसी कोई चीज़ नहीं थी। बॉम्बे मेल पहली फ़िल्म थी जिसमें पिताजी ने मुख्य भूमिका निभाई थी और इसमें हमेशा की तरह शानदार प्रदर्शन किया। उन दिनों हर फ़िल्में सफल होती थी। डेढ़ सौ फ़िल्मों में काम कर चुके मेरे पिताजी की his highness, state express, hero number one, पाप की दुनिया इत्यादि फ़िल्में खूब चली। ज़्यादातर फ़िल्में एक्शन सब्जेक्ट पर रहती थी और उस ज़माने में सामाजिक अथवा लव स्टोरी और एडवेंचरस फ़िल्में बनती थी। एडवेंचरस फ़िल्में करने वाले जॉन कवास और फियरलेस नाडिया के साथ पिताजी का नाम भी लिया जाता था। और ख़ास बात ये रही थी कि पिताजी के ज़माने में प्रतिस्पर्धा नहीं था।
jayant ऐसे actor थे जिन्हें स्वाभिमान की बड़ी चिंता थी। इस वजह से सोहराब मोदी साहब की ज़बरदस्त हिट फ़िल्म सिकंदर उनके हाथों से छूट गई। दरअसल सिकंदर को फिल्माते वक्त सोहराब मोदी साहब ने उन्हें सिगरेट पीते हुए देखा। मोदी साहब ने तुरंत उनसे कहा कि मेरे स्टूडियो में सिगरेट पीना मना है। jayant बोले, ठीक है, मैं बाहर जाकर पीऊंगा। पर मोदी साहब बड़े जिद्दी थे। उन्होंने jayant से कहा कि जब तक ये फ़िल्म बन नहीं जाती, तुम सिगरेट पी नहीं सकते। तब jayant को गुस्सा आया और उन्होंने इस फ़िल्म को छोड़ दिया। इसके बाद सिकंदर का किरदार पृथ्वीराज कपूर को मिल गया। ये उस जमाने की सबसे सफल फ़िल्म थी, जिसे jayant ने गवा दिया।
हुकूमत आपकी है,
ज़मीन मेरी।
मगर आप कानून के खिलाफ रोक रहे हैं।
मेरे पास भी चोटी का वकील है अमरनाथ।
लेकिन झगड़ा बढ़ाने से फ़ायदा क्या शंकर भैया?
मेरी कोई फ़ैन मैन नहीं। मैं अपने माँ बाप का अकेला।
माँ बाप के अकेले हो तो रोक लेना।
बिगड़ गई? सच है। खूबसूरत औरत का गुस्सा भी खूबसूरत होता है। इतना बनाव सिंगार तो कभी तुमने हमारी खातिर भी नहीं किया था।
उनके पर्सनल जीवन पर चर्चा की जाए तो पता चलता है कि उन्होंने 1934 या 1935 के साल में कामरान सुल्तान से शादी की थी। तब वो सिर्फ़ तेरह साल की थी। कहा जाता है कि उस दौर में jayant बड़े स्टाइलिस्ट मिजाज के थे। उनका रहन सहन अलीशान था। इस वजह से बहुत सारी लड़कियाँ उन पर मरती थी। जब उन्होंने तेरह साल की कामरान सुल्तान से शादी की, तब कुछ फीमेल फैंस नाराज़ हो गए थे। शादी के चार साल बाद jayant के जीवन में दुखद काल आया। एक दिन उनके बड़े भाई जहांगीर ने उनसे अपनी गाड़ी मांगी और कुछ समय के बाद खबर आई कि एक एक्सीडेंट के कारण जहांगीर की मृत्यु हो गई। इस कारण jayant शराबी हो गए। आगे चलकर उन्हें तीन बच्चे हुए, इम्तियाज़, अमजद और इनायत। उन्होंने अपने सभी बच्चों को खूब पढ़ाया। आगे चलकर अमजद खान फिल्म जगत के मशहूर विलन कहलाए। पर दुर्भाग्य से शोले इस आइकॉनिक फ़िल्म के रिलीज़ होने से दो महीने पहले jayant कैंसर इस भयानक बीमारी से लड़ते हुए गुजर गए। वो तारीख थी 2 जून 1975 तब उनकी आयु बस उनसठ साल की थी। तो मैं थी आपकी अनामिका, मेरी सुनाई हुई कहानी आपको कैसी लगी ये हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा और हमारे channel biography and real life stories को सब्सक्राइब करना न भूलें। नमस्कार।